मैं हूं ANIL SIR SCIENCE वाले। प्रिय छात्रों, आप लोग किस तरह से हैं, कैसे हैं, पढ़ाई कैसी चल रही है? तो एनटीपीसी के लिए, ग्रुप डी के लिए डेट निकाल चुका है और दिया है मात्र तीन महीने का समय। तीन महीना में हम लोग को अच्छा करना होगा और अच्छा करने के लिए हम लोग को मेहनत करना होगा। साथ में हम लोग मेहनत करेंगे और प्रत्येक परीक्षा में, वो एनटीपीसी का हो या ग्रुप डी हो या क्लास वन अफसर का हो, सभी में साइंस का अहम योगदान होता है। और साइंस से क्वेश्चन पूछे जाते हैं करीब 20 से 25 क्वेश्चन, और ये निर्णायक होता है। साइंस पर ही आपका पूरा रिजल्ट आधारित है, इसलिए साइंस को मजबूत बनाना होगा। और साइंस को मजबूत बनाने के लिए हम लोग को थोड़ा मेहनत करना होगा। कोरोना के चलते थोड़ा आप लोगों की पढ़ाई बाधित हुई है, रफ्तार आप लोग का धीमा हुआ है, तो इसको भी मेंटेन करना है। और इसी तीन महीना में हम लोग को रिजल्ट देना है। और मैं कामना करता हूं कि एनटीपीसी या ग्रुप डी में आप लोग सफलता प्राप्त करें। तो साइंस को हम लोग तीन पार्ट में बांट देंगे और तीन पार्ट में बांट करके क्रमबद्ध अध्ययन करेंगे। तो साइंस में तीन पार्ट होगा। पहला तो हो गया PHYSICS, पहला हो गया PHYSICS, दूसरा है CHEMISTRY और तीसरा है BIOLOGY। तो साइंस में कितने पार्ट हो गए? तीन, PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY, तीन पार्ट है। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन उठता है BIOLOGY से, इसे आठ से दस क्वेश्चन तक रहते हैं। शेष PHYSICS और CHEMISTRY से रहता है। तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन BIOLOGY, यानी BIOLOGY पर ज़्यादा फोकस करना होगा। इसके बाद PHYSICS पर हम लोग करेंगे और इसके बाद CHEMISTRY पर। तो तीनों मिला करके, तीनों मिला करके हम लोग को लाना है कितना, बीस से पच्चीस क्वेश्चन। और इसमें जितना स्कोर करेंगे उतना हम लोग के लिए पॉजिटिव होगा। साइंस स्कोर दिलाता है, इसलिए इस पर विशेष ध्यान हम लोग को देना होगा, मेहनत करना है। और तीन महीना पर्याप्त समय है रिजल्ट के लिए। इस पर हम लोग आज से ही मेहनत में भिड़ जाएं। आज से अगर भिड़ जाएं तो क्या एनटीपीसी वगैरह क्या है, क्लास वन अफसर के लिए भी नहीं सोचना है। तो पहले तो रूपरेखा तैयार करना होगा कि तीनों सब्जेक्ट को हम लोग लेकर कैसे चलेंगे। तो साइंस में पहले हम लोग उठाएंगे बायोलॉजी। बायोलॉजी क्यों उठाएंगे? क्योंकि इससे क्वेश्चन अधिक रहता है, तो बायोलॉजी पूरा होगा, उसके बाद PHYSICS है, उसके बाद CHEMISTRY है। और टाइम के आधार पर ही हम लोग को सोचना है, टाइम पर ख़त्म भी करना है। और इसके साथ साथ टेस्ट का भी एक अहम भूमिका होता है। टेस्ट हर एक एग्जाम के लिए भी ज़रूरी है, क्योंकि इससे रिवीजन होगा। कम समय में हम लोग अधिक से अधिक लाभ प्राप्त कर पाएंगे। तो टेस्ट में प्रत्येक दिन एक एक टेस्ट रखा जाए तो महीना में हो गया तीस टेस्ट, तीन महीना टाइम है तो करीब तीस तिहाई नब्बे टेस्ट हो जाएगा। पच्चीस क्वेश्चन का टेस्ट रहेगा, तो इस तरह से क्वेश्चन पर्याप्त हम लोग का बनेंगे। और पच्चीस क्वेश्चन का, पच्चीस क्वेश्चन का जो टेस्ट होगा उसका डिस्कशन होगा, और डिस्कस तो इस तरह से पर्याप्त मात्रा में हम लोग का प्रैक्टिस होगा। तो टेस्ट प्रैक्टिस के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो क्लास जो टारगेट बैच रखा जाएगा और इसके साथ साथ टेस्ट की भी व्यवस्था होगी। बहुत से विद्यार्थियों का मांग है कि क्रैश के साथ टेस्ट भी हो, और विद्यार्थियों के मांग के आधार पर ही आज ऑनलाइन में है। ऑनलाइन हम नहीं चलाते थे, ऐसे ऑफलाइन मेरा बीस साल से चल रहा है और रिजल्ट भी लोग दे रहे हैं अच्छा। रेलवे में बहुत अच्छा लोग किए हैं। रेलवे के अतिरिक्त बीपीएससी, यूपीएससी में भी रिजल्ट अच्छा आता है। तो अगर हम क्रमबद्ध अध्ययन करें, मेहनत करें, तो कोई भी असंभव कार्य नहीं है। तो असंभव को संभव करना ही ना हम लोग का लक्ष्य होगा। तो साइंस में कहाँ से शुरू करना है? बायोलॉजी से। अब बायोलॉजी से क्यों? क्योंकि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। और साइंस में भी कुछ चैप्टर हैं जो बहुत उपयोगी है। बायोलॉजी में कुछ चैप्टर होगा जो हमारे लिए बहुत उपयोगी होगा। जैसे पहला चैप्टर हम लोग सेल्स देखेंगे, हर एक इम्पोर्टेंट चैप्टर हम लोग देखेंगे, लेकिन पहला हम लोग देखेंगे सेल, क्योंकि सेल से अच्छा क्वेश्चन पूछता है और ये कंसेप्चुअल चैप्टर है, कंसेप्ट बेस्ड है। तो शुरू करेंगे क्या? सेल। सेल को हिंदी में कहते हैं कोशिका। इसमें देखना है कि कंसेप्ट भी बने, और कंसेप्ट जितना बनेगा उतना फिर नया क्वेश्चन हम लोग का बनेगा। और वन लाइन जो रटंत रहता है वो थोड़ा देर के लिए होता है। इन्फॉर्मेशन और नॉलेज दोनों अलग अलग चीज़ है। इन्फॉर्मेशन होता है भूलने के लिए, अगर इन्फॉर्मेशन ना भूलेगा आदमी तो पागल हो जाएगा।
और एक होता है नॉलेज। नॉलेज कभी नहीं भूलता है बच्चा से जो अर्जन किया नॉलेज, वो बुढ़ापा भी आ जाएगा तो नहीं भूल पाएंगे, लेकिन इन्फॉर्मेशन जो लेते हैं वो आज पढ़ेंगे कल गायब हो जाएगा। इसलिए कोई भी चैप्टर पढ़ें, साइंस में फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो, सब कंसेप्चुअल होता है, कंसेप्ट बेस होता है। और कंसेप्ट पर जाने पर क्वेश्चन अगर चेंज भी कर दे, क्वेश्चन घुमा के ही पूछे तो हम लोग को क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो कैसा पढ़ाई हम लोग को चाहिए? कंसेप्ट बेस्ड। और कंसेप्ट बेस्ड रहने पर क्या होगा कि क्वेश्चन कितनों घुमाएगा ना, हम लोग नहीं घूम पाएंगे, एग्जाम में सही बना के आएंगे और 90% से ऊपर हम लोग सॉल्व करके आएंगे। साइंस सॉल्व हो गया तो समझिए कि रिजल्ट अपने हाथ का हो गया। तो शुरू हम लोग करेंगे कहाँ? कोशिका से। एक बात और जान लीजिए कि जो चैप्टर पढ़ेंगे, जैसे मान लीजिए सेल पढ़े तो सेल से सेल चैप्टर खत्म हुआ, सेल से जितना भी क्वेश्चन उठेगा वो फिर हल करेंगे हम लोग हर एक चैप्टर का। जैसे मान लीजिए टिश्यू पढ़े तो टिश्यू पढ़ेंगे, पहले कंसेप्ट लेंगे, उसके बाद लास्ट जब चैप्टर करेगा तो उसे क्वेश्चन दिखाएंगे किस तरह का क्वेश्चन आएगा, ग्रुप डी के लिए कैसा क्वेश्चन रहेगा, एनटीपीसी के लिए क्वेश्चन कैसा रहेगा, या अन्य एग्जाम के लिए क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाते हैं ना, उसका हम आइडिया लेंगे। तो शुरू कहाँ से करें? सेल से। सेल यानी कोशिका। अब देखिए कोशिका का मतलब क्या, ये सेल का मतलब सेल बना है सेलुला वर्ड से, और सेलुला माने कंपार्टमेंट, माने रेलवे डिब्बा, कंपार्टमेंट। सेल किस वर्ड से बना है? सेलुला से, और सेलुला का मतलब क्या होता है? कंपार्टमेंट। तो सेल कैसा रहता है? तो रेलवे डिब्बा जैसा रहता है, इसलिए इसका नाम पड़ गया क्या? सेल। अब देखें कि सेल का मतलब क्या है, सेल है क्या। देखिए मकान बनता है ईंट से, तो अगर हम पूछें आपसे कि मकान का यूनिट क्या है, तो कहना होगा मकान का यूनिट क्या है, तो कहना होगा ईंट। उसी प्रकार से हमारा भी शरीर कुछ से बना होगा, तो हमारा जो शरीर बना हुआ है वो है सेल। तो जिस प्रकार से मकान का यूनिट ईंट, उसी प्रकार हमारे शरीर का यूनिट क्या हुआ? सेल। तो सेल हमारे शरीर का एक यूनिट है। तो सेल के बारे में हम लोग कहें कि सेल यानी कोशिका जीवों की सबसे छोटी रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है। क्या कहेंगे? कोशिका जीवों की सबसे छोटी रचनात्मक एवं कार्यात्मक, रचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई।
पूछा जाए कि सेल क्या है तो कहेंगे कि सेल जीवों की सबसे छोटी रचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई है। रचनात्मक और कार्यात्मक दो टर्म हम लोग को मिल रहा है, रचनात्मक और कार्यात्मक। रचनात्मक यानी कि स्ट्रक्चरल और कार्यात्मक को लिखते हैं फंक्शनल। तो स्ट्रक्चरल यानी रचनात्मक का मतलब हुआ रचना करना। तो शरीर का रचना या शरीर का निर्माण किससे हुआ? सेल से, इसलिए इसको कहा गया रचनात्मक। और शरीर के अंदर जो भी क्रिया होती है, जो भी कार्य होता है, वो कोशिका के अंदर होता है, इसलिए इसको कहा गया कार्यात्मक। तो स्ट्रक्चरल एंड कार्यात्मक यानी फंक्शनल। तो ऐसा कहें कि सेल क्या है, तो स्ट्रक्चरल एवं फंक्शनल यूनिट है ना। तो अब जान गए कि सेल क्या है, तो सेल जीवों की सबसे छोटी रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है। सेल के बारे में अब किसने बतलाया, पॉइंट वाइज हम लोग देखते जाएंगे। पहले तो देखें कि सेल क्या है, दूसरा देखें कि सेल के बारे में किसने बतलाया। तो सेल का खोज सर्वप्रथम रॉबर्ट हुक ने किया, यानी सेल का खोजकर्ता हो गए रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक 1665 ईस्वी में। पूछेगा कि सेल का खोजकर्ता कौन है, तो रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक निर्जीव कोशिका का अध्ययन किए थे। निर्जीव कोशिका माने non living cell, non living cell का खोज किए थे कौन? Robert Hooke. और इन्होंने कॉर्क को काट करके, कॉर्क को काट करके सेल का अध्ययन किया। और कॉर्क होता क्या है, पूछा कॉर्क क्या है, तो कॉर्क देखते होंगे होम्योपैथ दवा में एक ढक्कन होता है लकड़ी का, तो वो लकड़ी क्या है, तो कॉर्क है, हल्का होता है कॉर्क। और कॉर्क एक पौधे से प्राप्त होता है जिसका नाम है क्वार्कस सबर, इसका नाम है क्वार्कस सबर, हिंदी में कहते हैं ओक। पूछेगा कि रॉबर्ट हुक निर्जीव कोशिका का अध्ययन किए, ये किस पर प्रयोग किए, तो कॉर्क पर। कॉर्क कहां से प्राप्त होता है? ओक नामक वृक्ष से ना, क्वार्कस सबर इसका बोटेनिकल नेम है। क्वार्कस सबर से कॉर्क की प्राप्ति होती है और कॉर्क को काट करके रॉबर्ट हुक ने सेल का अध्ययन किया। तो यहां से इतना दो चार बातें अभी जाने हम लोग, इसमें भी बहुत सारे क्वेश्चन निकलेगा। पहला तो होगा कि हमारे शरीर की सबसे छोटी इकाई तो सेल।
सेल का खोजकर्ता कौन है, कौन है? तो ये हो जाएंगे रॉबर्ट हुक। दो क्वेश्चन। तीसरा होगा कि रॉबर्ट हुक किस पौधा पर प्रयोग करके सेल के बारे में बतला है, तो कॉर्क, कॉर्क किससे प्राप्त होता है, तो ओक से। तो इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चन इससे निकलते जाएंगे। तो पॉइंट वाइज हम लोग देख रहे हैं। और अभी देखें हम लोग क्या कि खोजकर्ता रॉबर्ट हुक सर्वप्रथम। इसके बाद देखते हैं कि सजीव कोशिका का अध्ययन, ये तो निर्जीव कोशिका ने किए, और सजीव कोशिका का अध्ययन सर्वप्रथम किसने किया? सजीव कोशिका माने लिविंग सेल्स, सजीव कोशिका का अध्ययन सर्वप्रथम ल्यूवेनहॉक, ल्यूवेनहॉक ने किया 1674 में। पूछेगा कि सजीव कोशिका का अध्ययन सर्वप्रथम किसने किया, तो ल्यूवेनहॉक। और ल्यूवेनहॉक को कहा जाता है फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी, बैक्टीरियोलॉजी का पापा जी कहलाते हैं कौन? ल्यूवेनहॉक। ल्यूवेनहॉक को कहते हैं किसके पापा जी? तो बैक्टीरियोलॉजी का पापा जी, यानी father of bacteriology, father of bacteriology को ये जीवाणु के बारे में बतलाए थे सर्वप्रथम ल्यूवेनहॉक, इसलिए इनको कहा गया फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी। बैक्टीरिया के इन्होंने अध्ययन किया था, सजीव कोशिका का अध्ययन किए कौन? ल्यूवेनहॉक। निर्जीव कोशिका का अध्ययन सर्वप्रथम रॉबर्ट हुक। तो अभी देखें कि सेल क्या है, सेल के बारे में सर्वप्रथम किसने बतलाया, सजीव कोशिका के बारे में सर्वप्रथम किसने बतलाया, इतनी चीज की भी जानकारी हम लोग लिए। अब देखना है कि सेल सबसे छोटी, सबसे छोटी कोशिका का नाम क्या है, सबसे बड़ी कोशिका का नाम क्या है। अब एक देख लें क्रम से। तो सबसे छोटी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका, कोशिका यानी सेल, तो सबसे छोटी कोशिका का नाम है माइकोप्लाज्मा। सबसे छोटी कोशिका कौन सा है? तो माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा। या एक और इसका नाम है पीपीएलओ। क्या नाम है इसका? पीपीएलओ। पीपीएलओ का पूरा नाम है pleuro, pleuro pneumonia, pneumonia like organism, पूछेगा कि सबसे छोटी कोशिका का नाम क्या है, तो माइकोप्लाज्मा या पीपीएलओ, दोनों में से कोई रह सकता है। दूसरा पूछेगा कि पीपीएलओ का पूरा नाम क्या है, तो pleuro pneumonia like organism. Pneumonia हम लोग पी से शुरू करते हैं, पी का उच्चारण साइलेंट रहता है, तो पढ़ेंगे प्लीरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। इसका माप है यानी साइज, इसका size zero point zero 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 one M M, मतलब millimetre, to zero point zero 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 two five M M. ये size zero point zero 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 one M M से लेकर के कितना, zero point zero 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 two five M M, किसका, प्लीरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म यानी पीपीएलओ का। तो सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा, इसका size zero point zero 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 one M M to zero point zero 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 two five M M. अब देखते हैं सबसे बड़ी कोशिका, सबसे बड़ी कोशिका, देखिए सबसे बड़ी कोशिका में हम लोग दो तरह से देखेंगे, एक डायमीटर के आधार पर देखेंगे, डायमीटर में व्यास, तो डायमीटर के आधार पर अगर देखें, देखेंगे तो सबसे बड़ी कोशिका है शुतुरमुर्ग का अंडा। शुतुरमुर्ग इंग्लिश में कहते हैं ऑस्ट्रिच, शुतुरमुर्ग का अंडा सबसे बड़ी कोशिका, तो शुतुरमुर्ग का अंडा। आ, इसका साइज है 135 गुना गया 170 एम एम, कितना 135 और 170 एम एम, किसका, शुतुरमुर्ग का अंडा का, सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा। और अगर लंबाई में देखा जाए तो सबसे लंबी कोशिका हो गया न्यूरॉन, जिसको तंत्रिका कोशिका कहते हैं। तो सबसे बड़ी कोशिका, सबसे बड़ी कोशिका हो गया शुतुरमुर्ग का अंडा। और सबसे लंबी कोशिका देखिए लंबाई में, सबसे लंबी कोशिका ये हो जाएगा आपको तंत्रिका कोशिका या न्यूरॉन, तंत्रिका कोशिका इंग्लिश में कहेंगे न्यूरॉन। ये लगभग 1 मीटर का होता है। कौन, तंत्रिका कोशिका। तो सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका कोशिका, इसका साइज हो गया लगभग 1 मीटर, लगभग 1 मीटर। तो इस प्रकार से हम लोग सेल में भी देख रहे हैं सेल क्या है, सेल का खोजकर्ता, उसके बाद सबसे छोटी कोशिका, सबसे बड़ी कोशिका, सबसे लंबी कोशिका, इतनी चीज़ की जानकारी अभी हम लोग सेल में लिए हैं। सेल चैप्टर लास्ट करेगा तो मेन मेन क्वेश्चन दिखाएंगे, या जो भी चैप्टर खत्म होगा चैप्टर के लास्ट में क्वेश्चन दिखाएंगे।
तो ये देख रहे थे अभी हम लोग कोशिका के बारे में देख रहे हैं। और इसके बाद देखते हैं इसी में कोशिका सिद्धांत, जिसको कहते हैं सेल थ्योरी। कोशिका सिद्धांत को लिखते हैं सेल थ्योरी। कोशिका सिद्धांत क्या है, पहले तो ये जान लें कि कोशिका सिद्धांत दिया किसने, इसके बाद इसमें क्या कहा गया ना, स्टेप बाय देखें तो कोशिका सिद्धांत देने वाले थे दो वैज्ञानिक, जिसका नाम है स्लाइडेन एवं स्वान। दो वैज्ञानिक मिलकर के कोशिका सिद्धांत दिया, एक स्लाइडेन और दूसरा का नाम क्या है, स्वान। एक वनस्पति शास्त्री हैं और एक प्राणी शास्त्री हैं। अब देखिए याद रखने का तरीका भी हम लोग जानेंगे, किस प्रकार से हम लोग याद रखेंगे। तो स्लाइडेन थे वनस्पति शास्त्री, ये थे वनस्पति शास्त्री यानी बॉटनिस्ट, और स्वान प्राणी शास्त्री यानी जूलॉजिस्ट। स्लाइडेन वनस्पति शास्त्री और स्वान क्या थे, प्राणी शास्त्री। ये दोनों मिल करके क्या दिए, कोशिका सिद्धांत। तो देखिए याद कैसे रखेंगे, वनस्पति शास्त्री कभी कभी कंफ्यूजन होता है। <clears throat> Confusion ये होगा कि स्लाइडेन क्या, तो कभी प्राणी शास्त्री याद आएगा, कभी वनस्पति शास्त्री। एक नंबर का क्वेश्चन रहेगा और गलत हो जाने पर इस तरह से नंबर देगा, दिक्कत है ना। तो ऐसा ना मिले इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, कुछ ट्रिक भी जानना होगा। देखिए स्वान, ऐसे स्वान माने कुत्ता भी होता है, स्वान निद्रा बको ध्यानम, या स्वान माने हंस भी होता है, हंस क्या है, जंतु, या स्वान माने कुत्ता, कुत्ता क्या होता है, प्राणी। तो स्वान यानी प्राणी शास्त्री। तो बच गए कौन, स्लाइडेन। तो स्लाइडेन हो गए वनस्पति शास्त्री। तो कोशिका सिद्धांत किसने दिया, तो स्लाइडेन एवं स्वान। दूसरा क्वेश्चन होगा कि स्लाइडेन थे वनस्पति शास्त्री, प्राणी शास्त्री, तो आंसर हो जाएगा हम लोग का वनस्पति शास्त्री, और स्वान हो गए प्राणी शास्त्री। तो स्लाइडेन और स्वान मिलकर के कौन सा सिद्धांत दिया, कोशिका सिद्धांत ना। कोशिका सिद्धांत में इन्होंने क्या बतलाया, देखिए पहले तो इन्होंने बतलाया कि प्रत्येक जीव का निर्माण कोशिका से होता है। अगर कोशिका न रहे तो किसी जीव का हम कल्पना कर पाएंगे नहीं। जैसे मकान बनाने के लिए ईंट चाहिए, ईंट न रहेगा तो मकान बनेगा नहीं बनेगा। तो इसी प्रकार शरीर के निर्माण के लिए क्या चाहिए, कोशिका। तो इसका मतलब कि जितने भी जीव हैं सबका निर्माण किससे होता है, कोशिका से। एक दूसरा देखते हैं कि बहुकोशिकीय जीव भी हैं, उनका भी निर्माण एक कोशिका से शुरू होता है, एक कोशिका विभाजित होकर के बहुकोशिकीय जीव का निर्माण होता है।
तीसरा देखते हैं कि शरीर में जितने भी सेल्स हैं स्वतंत्र हैं, लेकिन विशेष कार्य करने के लिए आपस में मिलकर के किसी कार्य को संपन्न करते हैं। तीन गो पॉइंट हुआ। चौथा यह है कि प्रत्येक कोशिका के मध्य में केंद्रक होता है। केंद्रक कहते हैं इंग्लिश में न्यूक्लियस। न्यूक्लियस। प्रत्येक कोशिका के बीच में क्या रहता है? केंद्रक। और केंद्रक पूरे कोशिका के कार्य को नियंत्रित करता है ना, इसलिए केंद्रक को कहा जाता है कोशिका का मस्तिष्क, यानी brain of cells. Brain of cells क्या बोलेंगे? कोशिका का मस्तिष्क, ब्रेन ऑफ सेल्स। तो इस प्रकार कोशिका सिद्धांत हम लोग देख रहे थे। कोशिका सिद्धांत में क्या क्या कहा गया कि प्रत्येक जीवों का निर्माण कोशिका से होता है। बहुकोशिकीय जीव का निर्माण एक कोशिका से शुरू होता है, एक कोशिका विभाजित होकर के बहुकोशिकीय जीव का निर्माण करता है। तीसरा कि जितने भी शरीर में सेल हैं वे स्वतंत्र हैं, लेकिन विशेष कार्य करने के, करने के लिए आपस में मिलकर के कार्य को संपन्न करते हैं। और चौथा कि प्रत्येक कोशिका में केंद्रक होता है और केंद्रक कोशिका के कार्यों को नियंत्रित करता है ना। शरीर में जो भी क्रिया होती है, कोशिका के अंदर जो भी कार्य संपन्न होता है वो कौन नियंत्रित करता है? केंद्रक। इसलिए केंद्रक को कहा जाता है ब्रेन ऑफ सेल्स, यानी कोशिका का मस्तिष्क, कोशिका का मस्तिष्क, ब्रेन ऑफ सेल किसको कहते हैं? केंद्रक को। तो पूछा है कि निम्नलिखित में किसे ब्रेन ऑफ सेल्स कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया, केंद्रक, गोल्जी बॉडी, लाइसोसोम। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? केंद्रक। इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं परीक्षा में भी। तो कोशिका के बारे में हम लोग ये देखें और सेल को बांटते हैं प्लांट और एनिमल के अगर आधार पर देखा जाए तो ये दो पार्ट करेंगे। एक हो गया प्लांट सेल, जिसको हिंदी में लिखते हैं पादप कोशिका, पादप कोशिका को लिखते हैं प्लांट सेल। और दूसरा जंतु कोशिका, जंतु कोशिका को लिखते हैं एनिमल सेल। तो सेल को कितने पार्ट में बांटे? दो पार्ट में। किस आधार पर? तो प्लांट और एनिमल के आधार पर। प्लांट में, पौधा में जो सेल पाया जाता है उसका नाम है प्लांट सेल, और एनिमल में जो सेल मिलता है उसका नाम है एनिमल सेल। तो प्लांट सेल और एनिमल सेल।
तो प्लांट सेल में क्या होता है या एनिमल सेल में क्या होता है या सेल के अंदर में कौन कौन से पार्ट हैं। सेल तो जान गए कि प्रत्येक शरीर का निर्माण सेल से होता है, जितने भी बॉडी हैं सब सेल के बने होते हैं। लेकिन एक सेल में क्या-क्या पार्ट है वो पार्ट में देखेंगे। प्लांट वाले सेल में क्या कौन कौन से पार्ट हैं, जंतु कोशिका यानी कि एनिमल सेल में कौन-कौन से पार्ट्स हैं, अब प्रत्येक पार्ट का कौन सा कार्य है ना, तो प्रत्येक पार्ट से क्वेश्चन पूछ देता है। तो पहले हम लोग देखेंगे प्लांट सेल। पहले देखें हम लोग प्लांट सेल। प्लांट सेल में क्या रहता है, फिगर से देखना जरूरी पड़ जाएगा कि याद हो जाएगा फिगर से। तो प्लांट सेल हिंदी में पादप कोशिका। प्लांट सेल किस प्रकार का होता है, इसमें कौन-कौन सा पार्ट्स हैं, हर एक पार्ट का कौन सा कार्य है, क्रमबद्ध हम लोग देखेंगे। तो पहले हम लोग देखें प्लांट सेल में फिगर कि किस प्रकार का सेल होता है प्लांट में। देखिए हर एक पार्ट का कार्य बतलाएंगे। प्लांट सेल में कौन कौन सा पार्ट है देखिए। प्लांट सेल का सबसे बाहरी जो भाग होगा उसका नाम है, सेल वॉल इसको हिंदी में कहते हैं कोशिका भित्ति। सेल वॉल को हिंदी में कहते हैं कोशिका भित्ति। इसके बाद एक झिल्ली होती है जिसका नाम है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, कोशिका झिल्ली या प्लाज्मा झिल्ली, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। पहला हो गया सेल वॉल जिसको कहते हैं कोशिका भित्ति, दूसरा प्लाज्मा मेम्ब्रेन। इसमें एक प्रकार का द्रव्य होता है, ये पूरे सेल का फिगर दिखाए हैं प्लांट सेल का। इसमें एक प्रकार का द्रव्य होता है जिसका नाम है साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म हो गया। और इसके बीच में रहता है क्या, न्यूक्लियस, जो कोशिका का मेन पार्ट होता है न्यूक्लियस, केंद्रक कहते हैं। और केंद्रक से जुड़ा हुआ देख रहे हैं रचना नलिकाकार, इसका नाम है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इसको कहते हैं हिंदी में अंतःप्रद्रव्यी जालिका। लेकिन हिंदी भी दिखाएंगे आगे, लिखेंगे तब। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम शॉर्ट में इसको कहते हैं ई आर, एंडोप्लाज्मिक शॉर्ट में ई आर। यहां पर दाना जैसा रचना नहीं है तो इसका नाम है ई आर स्मूथ बोलेंगे इसको, स्मूथ होने चिकना, स्मूथ। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या स्मूथ, यह है, ये भी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। हिंदी में क्या कहे, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। शॉर्ट में क्या बोलेंगे, E R, E R rough, E R rough, I हो गया ई आर स्मूथ। और इसमें जो दाना आप देख रहे हैं, ये दाना जैसा रचना, इसका नाम है ribosome, R I B O S O M E, ribosome. ये राइबोसोम हो गया दाना जैसा रचना। इसके बाद इसमें देख रहे हैं यह है माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया, जिसको power house of the cell कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया को। डिटेल हम करेंगे आगे, फिगर बन जाएगा, एनिमल का बन जाएगा, दोनों में तुलना करेंगे, इसके बाद एक एक करके सबका दिखाएंगे, कार्य दिखाएंगे और तब क्वेश्चन। इतना हर एक चैप्टर में करना है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी सब में टाइम के आधार पर ही करना है, परीक्षा के लगभग में समाप्त भी इसको करना है। और अब देखिए इसका नाम हो गया गोल्जी बॉडी, गोल्जी बॉडी, इसको गोल्जी एपरेटस भी कहते हैं या गोल्जी उपकरण कहते हैं। इसके अंदर वाला पार्ट आगे दिखाएंगे ना, केवल न्यूक्लियस भी दिखाएंगे। आ, ये है वैक्यूल, जिसको रसधानी कहते हैं या रिक्तिका। वैक्यूल, वैक्यूल को क्या बोलते हैं? रसधानी। और इसका नाम है क्लोरोप्लास्ट, जिसको पर्णहरित बोलते हैं, हरित लवक बोलते हैं, क्लोरोप्लास्ट इसको कहते हैं हरित लवक। हिंदी कराएंगे सबका, जब एक एक करके वर्णन करेंगे तब। तो पहला है सेल वॉल, जो पौधे का सबसे बाहरी भाग है। इसके बाद प्लाज्मा मेम्ब्रेन दूसरा पार्ट है। इसके बाद इसमें द्रव एक तरह का है, इसका नाम है साइटोप्लाज्म। इसी में एक गोल सी रचना आप देख रहे हैं जो कोशिका के कार्यों को नियंत्रित करता है, जो सेल का मस्तिष्क कहलाता है वो है न्यूक्लियस। न्यूक्लियस से जुड़ा हुआ देख रहे हैं नलिका रचना, जिसका नाम है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इसमें दाना जैसा रचना नहीं है, इसलिए हो गया ये स्मूथ। और इस पर जो दाना जैसा रचना है तो यही एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ही है, दाना जैसा रचना हो गया तो इसका नाम हो गया रफ, ई आर रफ। और दाना जैसा रचना का नाम क्या है तो राइबोसोम ना। तो सबका कार्य आगे दिखाएंगे कि राइबोसोम क्या है, सबसे छोटा कोशिकांग कौन सा है, वो आगे हम लोग देखेंगे। इसके बाद है माइटोकॉन्ड्रिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया को जो पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं, ये कोशिका द्रव्य में ही है। इसके बाद है गोल्जी बॉडी, जो केंद्र के जस्ट निकट आप देख रहे हैं। इसके बाद है वैक्यूल, जिसको आप रसधानी कहते हैं। हर एक का कार्य आगे देखेंगे हम लोग। और एक देख रहे हैं क्लोरोप्लास्ट, जिसको आप हिंदी में कहते हैं हरित लवक। तो ये पूरा पार्ट प्लांट सेल का हो गया। इसी प्रकार से प्लांट सेल जैसा भी देखे वो हम लोग एनिमल सेल का भी देखेंगे। तो एनिमल सेल अगले क्लास में हम लोग देखेंगे।